नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी मित्रों का एक बार फिर से हमारे इस powerful Motivation यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको chanakya neeti के अनुसार बताएंगे कि जीवन में हमेशा मिलेगी कामयाबी अगर रात के समय नहीं करेंगे ये कुछ खास काम। दोस्तों, माना जाता है कि रात के समय कोई भी शुभ काम नहीं करना चाहिए। शास्त्रों में इसका कारण माना जाता है कि रात में अंधेरा होता है, जिसके कारण नकारात्मकता दूर दूर तक फैली होती है। दोस्तों, इसी कारण से कुछ कामों को रात में करना वर्जित माना जाता है। विष्णु पुराण और chanakya neeti में ऐसे कई काम बताए गए हैं जिन्हें रात के समय नहीं करना चाहिए। रात के समय इन कामों को करने से दुर्भाग्य आपके गले पड़ सकता है। आइए जानते हैं उन कामों के बारे में। लेकिन दोस्तों, सबसे पहले हमारी आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दीजिए। और यदि आप रोजाना इसी प्रकार के chanakya neeti से संबंधित वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अब चलिए मित्रों, देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, नंबर एक है, चौराहों पर नहीं जाना चाहिए। किसी भी व्यक्ति को रात के समय चौराहे से दूर ही रहना चाहिए। रात के समय अक्सर चौराहों पर असामाजिक तत्वों की उपस्थिति रहती है। ऐसे में यदि कोई सज्जन व्यक्ति चौराहे पर जाएगा तो उसे परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। वहीं विष्णु पुराण में बताया गया है कि रात के समय व्यक्ति में नकारात्मकता हावी रहती है। वो छोटी-छोटी बातों पर बहस करने के लिए उतारू हो सकते हैं। इस वजह से किसी भी व्यक्ति के लिए परेशानी हो सकती है। और मित्रों, नंबर दो है, शमशान के आसपास नहीं जाना चाहिए। रात के समय शमशान के आसपास जाना भी नहीं चाहिए। शमशान के क्षेत्र में सदैव नकारात्मक ऊर्जा सक्रिय रहती है। इसका बुरा असर हमेशा मन और मस्तिष्क पर पड़ सकता है। साथ ही शमशान क्षेत्र में जलते हुए शवों से निकलने वाला धुआं भी स्वास्थ्य के लिए हानिकारक रहता है। उस क्षेत्र के वातावरण में कई सूक्ष्म कीटाणु भी रहते हैं जो स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसलिए शमशान जाने के बाद स्नान करना जरूरी बताया गया है। रात के समय में स्नान करना भी स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचा सकता है। इन्हीं कारणों के चलते रात के समय शमशान के आसपास नहीं जाना चाहिए।
और मित्रों, तीसरा कारण है बुरे चरित्र वाले व्यक्ति से दूर रहना चाहिए। दोस्तों, विष्णु पुराण और chanakya neeti में कहा गया है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दिन के समय बेशक अपनी छवि बनाए रखने के लिए सत्कर्म करते हैं, लेकिन रात होते ही उनके मन में छुपी बुरी इच्छाएं सक्रिय हो उठती हैं। इसलिए बुरे चरित्र वाले व्यक्ति के साथ हमेशा ही दूरी बनाए रखनी चाहिए, खासकर रात के समय। जो व्यक्ति रात के समय इन कामों से परहेज करते हैं वो किसी मुसीबत में नहीं पड़ते और उनके जीवन में धन दौलत, शोहरत और प्यार किसी चीज की कमी नहीं रहती है। और मित्रों, नंबर चार है, दोस्तों हमारे हिंदू शास्त्रों में साफ तौर पर बताया गया है कि आधी रात के बाद किसी भी व्यक्ति को संबंध नहीं बनाना चाहिए। दोस्तों, संबंध बनाने का सही समय बारह बजकर तीस मिनट तक ही माना गया है और दोस्तों इसके बाद का समय अच्छा नहीं माना गया है। दोस्तों, हमारे हिंदू शास्त्रों के अनुसार सुबह का समय पूजा पाठ के लिए माना जाता है और यदि मित्रों आप रात्रि तीन बजे के बाद संबंध बनाएंगे तो आप पर नकारात्मक शक्तियां सक्रिय हो सकती हैं। इसलिए मित्रों, आपको कभी भी तीन बजे के बाद शारीरिक संबंध नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये समय पूजा पाठ का माना गया है और यदि आप ऐसे समय में संबंध बनाएंगे तो देवी लक्ष्मी आपसे बहुत ज्यादा क्रोधित होंगी और आप यदि पैसे वाले इंसान भी होंगे तो बहुत जल्दी एक गरीब व्यक्ति बन जाएंगे। तो मित्रों, हमारा आज का ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियोस बस यहीं तक था।